नमस्क्रा दोस्तों स्वागत है आपका वेट लॉक्स दिवेटने यूटिव चैनल में आज की वीडियो में हम सबसे ज्यादा जिनोमिक वैल्यू वाले इंपोर्टन बुल की बात करेंगे तो वीडियो थोड़ी लंबी रहेगी क्योंकि हम बुल की थोड़ी डिटेल में बा तो बुल की डिटेल शुरू करने से पहले हम कुछ जर्नल बात करेंगे जिससे आपको डिटेल समझने में असानी होगी तो अक्सर देखा गया है कि most of the dairy farmers बुल की डैमिल्ट पर फोकस करते हैं फार्मर ओली डैमिल्ट को देखकर बुल यूज कर लेता है वो बुल के सभी ट्रेट्स को इगनोर कर देता है पर ये चीज कहीं ना कहीं पर फार्मर के dairy herd को इंप्रूम होने नहीं देती पर अगर हम foreign या इंडिया के progressive dairy farmers की बात करें तो वो इस टीज को नहीं देखते वो mainly देखते हैं बुल के overall value को तो सबसे पहली value है DPI value जिसे हम total performance index भी कहते हैं ये value USA के bulls में use होती है दूसरी है LPI value ये होती है live performance index ये value Canada के bulls में use होती है NTC है NTM value जिसे हम Nordic total merit कहते हैं जो Nordic countries use करती है जिसमें Denmark, Sweden and Finland ये तीन country आ जाती है ये NTM value पर काम करती है तो TPI को already हमने bull selection formula वाली वीडियो में cover कर लिया था तो आप इस वीडियो को channel पर visit करके check कर सकते हो तो आप बात करेंगे NTM की जिसे Nordic total merit कहा जाता है NTM bull के production, fertility and type trades को combine करके बनाया जाता है ये value जितनी high होगी उतना ज़्यादा farmer को economic benefit होगा अगर आप high NTM वाले bull use करते हो तो वो आपको अच्छी quality और अच्छी economic वाली बाजनी provide करेगा NTM value animal के productive lifetime के additional value को show करता है अगर किसी bull की NTM value minus 22 plus 20 हो तो ये तीनों countries उस bull को top के 100 bull में से एक मानती हो अगर किसी bull की NTM value plus 20 हो तो ये उस bull को top के 3 bull में से एक मानते हो अगर किसी bull का NTM plus 10 हो तो उसकी daughter को अपनी mother से 20% विमारी कमाएगी मतलब जो bull से आने वाला काफ है उसको अपनी मा से 20% problem कमाएगी अगर किसी bull का NTM value plus 20 हो तो उसकी daughter को अपनी mother से 40% विमारी कमाएगी अगर किसी bull का NTM plus 30 हो तो उसकी daughter को अपनी mother से 50 to 60% तक विमारी कमाएगी तो अब शुरू करते हैं bull की detail को तो आज हम Denmark के सबसे high genomic value वाले bull के बारे में बात करेंगे तो बात की जाए bull की bull की ID है HF50053 तो आपकी screen पर bull का सारा data show हो रहा है तो हम step by step सारे detail को समझेंगे bull की date of birth है 30-3-2015 यह bull Denmark country से इंपोर्ट किया गया है तो नेक्स्ट है इस bull का NTM वो है प्लस 37 मतलब यह bull टॉप के bull में से एक bull है इस bull के सभी traits अच्छे हैं और इसकी daughter काफी अच्छा परफॉर्म करेगी सभी traits में तो यह bull की photo है तो इसके नीचे कुछ highlighted parameters लिखे हैं जो इस bull की quality को show करते हैं मतलब यह bull milk में improvement देगा fat और protein को plus करेगा और overall सभी traits में अच्छा होने की वज़ा से इस bull को all around का tag दिया गया है देन नीचे इसकी pedigree detail दी गई है यह bull super short, omen omen and deadric का cross है इस bull की pedigree बहुत ही अच्छी है क्योंकि इसके parent चाहे वो paternal side से हो यह maternal side से हो सभी ही top category में शामिल है pedigree detail देखें तो kongen super short, यह इसके sire है rose super class, यह इसकी दादी है seagull base super side ET यह इसका दादा है carless dale superstition ET यह इसका पड़ दादा है देन इसके maternal data की तरफ देखा जाए तो android step mom karen यह bull की damn है और android step deadric karen यह bull की nani है long lang omen omen ET यह bull का nana है rgk didric यह bull का पड़ ना है तो next आ जाता है bull का main data जिसमें यह data bull के sire का है यह data estimated building value 2005 base की दी गई है जैसे जैसे इस bull की progeny आती रहती है वैसे वैसे यह value change होती रहती है और इसके साथ reliability भी बढ़ती जाती है यह value bull के बाप, दादा, दादी और पड़नाने के estimated breeding value से निकाली जाती है यह चीज फॉरण में possible है क्योंकि उनके पास advanced technologies data and sources available रहती है तो सबसे फैले नमबर पर है kong and super short जो इस bull का sire है यह उसकी detail है बुल के sire की mother 236 kg milk बढ़ाती है example अगर हमारे पास कोई cow है जिसकी peak yield 20 kg है तो उसके पूरे lactation की estimated milk yield निकाले तो peak milk yield को 200 से multiply करो यह उसके पूरे lactation की estimated milk yield निकल जाएगी तो यह बनी 4000 kg तो अगर इसमें 2386 kg एड़ करेंगे तो आने वाली बचिया 6386 kg दूर देगी मतलब अपनी मा से 2386 kg दूर बढ़ जाएगा मतलब daily का 11-12 kg बढ़ जाएगा अपनी मा से देन नेक्स्ट है fat तो इसकी fat देखें तो यह आपको kg में दी गई है तो वो है 75 kg तो अगर हमारी काव के पूरे lactation की milk 4000 kg है और चार की fat है तो fat को kg में निकालने के लिए milk को fat से multiply करो and divide by 100 इससे आपके काव की fat kg में निकल आएगी जैसे 4000 x 4% divided by 100 यह बनती है 160 kg यह 160 plus 75 kg फुल की fat से add करेंगे तो आगे daughter की fat 235 kg बनेगी मतलब आगे आने वाली daughter अपनी मा से 0.4 to 0.5% fat improve करेगी आगे protein दिया हुआ है वो भी same ऐसे है पर इंडिया में protein नहीं देखा जाता तो इसे हम छोड़ भी सकते हैं Next है इस सायर के type traits या linear traits तो यहां इसके standard transmitting ability value दी हुई है तो इसमें 100 value को average या normal consider करते हैं 100 से उपर वाला bull के trait को positive consider करते हैं और 100 से नीचे वाले को negative में consider करते हैं तो अगर आप trait देख रहे हो तो 100 plus value वाले bull select करें तो बुल के सायर के linear traits देखे जाएं तो अडर frame दोनों ही positive में है और feet and legs का score थोड़ा average में है Next data है इस बुल की damn मतलब mother का तो इसमें बुल की damn की best lactation yield दी हुई है best lactation होती है दूसरी तीसरी या चौथी lactation इसमें से best कोई भी हो सकती है जिसमें cow ने अच्छा perform किया होगा तो बुल की damn milk yield है 14,349 kg Next इसकी fat का data percentage and kg दोनों में दिया है Next protein है और आगे same as it is जैसे मैंने आपको उपर बताया है बात की जाए बुल की damn के linear dates की तो adder, feed, legs and frame सभी ही positive में हैं जो की एक plus point है अब आजाता है बुल का main data जिस पर हमने ज़्यादा focus करना है वो है GEBV मतलब Genomic Estimated Beading Value जो की इस बुल की है अब ये Genomic Estimated Value कैसे निकाल ली गई है? जब ये बुल दो मत का होता है तब इसका DNA लिया जाता है और उस DNA को बुल के सभी ancestor से मिलाया जाता है जिसके साथ ज़्यादा character match होते हैं तो उस बुल के सभी value को उसके हिसाफ से define कर देते हैं कि इस बुल की progeny ऐसी होगी Genomic testing सबसे advanced technology है इसकी reliability 65% होती है मतलब आगे आने वाली progeny 65% improvement देगी एंड आप 100% surety नहीं दे सकतेगी ये 100% increase होगा तो देखते हैं बुल के genomic data को इस बुल की genomic milk yield 269 kg है तो इसकी daughter 13-14 kg per day में improvement देगी बट reliability के हिसाब से देखा जाए तो per day 8-9 kg milk improve होगा Then fat and protein दिये गए है kgs में Then next है बुल के type traits, frame, leg and feet and udder सभी traits की STA value positive में है जो की बुल का positive point है ये तो था बुल का खुद का, मा का और बाब के production और type traits क data Then अब बात करते हैं बुल के health and fertility के data के बारे में स्टार्ट करते हैं स्मेटिक सेल स्कोर से तो इसकी value है 2.75 तो इसकी daughter को mustatis नहीं आएगी DPR देखें तो plus 2.3 है तो इस बुल की fertility बहुत ही अच्छी है क्योंकि जितना ज़्यदा TPR positive में होगा उतना pregnant होने का rate ज़्यादा होगा और carving के बाद जल्दी heat में भी cow आएगी Then है HCR ये भी plus 0.8 है बुल से आने वाली heat पर जल्दी pregnant होगी Then है CCR ये भी plus 3.1 है ये भी positive में है ये भी अच्छा है fertility index plus 2.2 है इस बुल का fertility index बहुत ही अच्छा है Productive life plus 6.8 है ये भी 6.8 days ज़्यादा productive रहेगी अपनी मा के overall life period से Feeding efficiency plus 177 है बीटा के जीन इसमें A1, A2 present है अब बात करते हैं बुल के linear trades की जो farmer only linear trade पर focus कर रहे हैं वो इस चार्ट को देख सकते हूँ इस चार्ट को detail में समझने के लिए बुल selection वाली वीडियो का part number 3 जो देखें जिससे आपको सारे traits का इबारे में detail से पता लग सके तो सबसे पहला linear trade है stature जो की shallow से थोड़ा सा बड़ा होगा next है dairy form जो की positive में है animal का ribs का gap जादा होगा angular होगा and spring सभी ही उबरे हुए होगे जिससे animal ज्यादा दूद देगा next है strength वो भी positive में है और honi भी चाहिए next है ramp width ये भी positive में है ये भी ज्यादा broad होगी ramp angle little bit positive में है तो इसकी daughter का ramp थोड़ा सा slightly down slope होगा leg side view and rear side view भी positive में है foot angle भी slightly positive में है and feet and legs score भी positive में है तो इसके सभी ही score legs के और feet के भी अच्छे है other की attachment and पीछे से height और other की broadness काफी अच्छी रहेगी other cleft भी काफी अच्छा रहेगा and other की depth normal है बात करें teeth की तो teeth का size थोड़ा सा बड़ा रहेगा normal से and teeth की placement काफी अच्छी रहेगी तो अब बात करते हैं इस bull की प्रोजनी की तो आप 50053 की प्रोजनी अपनी स्क्रीन पर देख रहे हो तो अगर बात करें इसके milking की प्रोजनी की तो इसकी प्रोजनी काफी अच्छा प्रफॉर्म कर रही है फाबन ने इस bull की performance को बहुत ही अच्छा review दिया है जिसमें इसकी daughter ने first lactation में 35 प्लस kg दूद है इसकी मां का दूद देखा जाए तो वो third lactation में 30 kg था तो इसकी daughter ने काफी अच्छा improvement दिया है ये दूसरी प्रजनी है जो 35 प्लस kg मिल्की इल्ड पर चल रही है इसकी mother का record 44 kg था फिफ्ट लक्टेशन में then ये और प्रजनी है 50053 की ये सभी प्रजनी 35 kg की average मिल्की इल्ड पर चल रही है इस बुलकी सभी प्रजनी अच्छा performance दिखा रही है तो ये थी आज की वीडियो वीडियो इंफॉर्मेटी लगी हो तो अपने दोस्तों के साथ जो शेयर करें आगे आने वाली वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें तो आज के लिए इतना ही इतने है नेक्स वीडियो में थैंक यू